जोबी मैगवार और एंड्रियो गार्फिल्ड की वोईस की पीछे थे क्या आपको डर है कि मैं कोई मुझरम बगरा बन जाओंगा? आप मेरी फिक्र करना छोड़ दीजे कुछ बदलाव आये हैं पर मैं खुद समझ लूँगा आप मुझे लेक्चर मत दीजे प्लीज मैं तुमसे सच कहना चाहता था कह देता हूँ मैं स्पाइडर मैन हूँ अजीब लगा न अब समझी कि मैं तुम्हारे साथ क्यों नहीं रह सकता? क्योंकि अगर मेरे दुश्मनों को तुम्हारे बार में पता चला और अगर तुम्हें तुम्हें चोट पहुँची तो मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाऊंगा मैरे क्या मतलब? यह तस्वीर नकली है पाकवा, तुम्हें एक तूद पीते बच्चे हो तुम कब मेरी बुराई करना बंद करोगे? यह आखरी मौका है पाक एंसन्स किजी को तब होता है जब रसान पैदा करने वाली मस्तिश की कोशेखाय गायब होने लगती है पर वेग्यानिक शोध के मताबिक एक जीबरा फिश में ये कोशेखाय पुनर जिवित करनी की काबिलित है अब हम देखते हैं कि इस मुवी में कौन-कौन से करेक्टर्स को कौन-कौन से वोईस आटिस्ट ने वोईस दी है पिछले हफते लंडर में हुए हम लोग बुलेकर हमें एक अग्याद शक्स ने ये वीडियो भीजा है और ये क्विंटन बैक यानि मिस्टिरियो की मौत से पहले का वाक्या है इसके कुछ दुरिश्य आपको बिचलित कर सकते हैं मैंने जान पर खेलकर एलिमेंटल को दूसरी दुनिया में धखिल दिया है पर मुझे निलगता है इस विट से मैं जिन्दा निकल पाऊँगा हला कि मिस्टर होगर हाँ एफबी आई उस गायब होई टिक्नालोजी के पीछे लगी हुई है मैं मिस्टर स्टाक के लिए आपकी वफादारी समझता हूं लेकिन अगर आप इससे जुड़े हैं तो वकिल की जरूरत पड़े दुनिया का सबसे मशहूर शक्स जानता हूं वांग यहां गिरना मत वरना कुछ भी टूटा तो पैसे तुम भरोगे नए रोटंडा का एक दर्वाजा हमें साइबिरिया से जोडता है यह बरफिला तूफान वहीं किते पीटर हमने स्पेस टाइम की स्टेबिलिटी से चेडखानी की थी जिससे अंगेनत जिंदग्यों को बचाया जा सके और तुम्हें यह करना है क्योंकि तुम्हारी जिंदगी मुश्किल है मुझे बहुत अफसोस है पर चाहकर भी मैं मदद नहीं कर सकता बेरे पास टाइम स्टोर नहीं है पीटर तुम्हें के हीरो हो मैं तुम्हारे फ्रेंड्स के एड्मिशन की बात करूँगी और तुम्हारे एड्मिशन की भी मैं तुम्हारे दोस्तों के बारे में बात करूँगी और तुम्हारी भी, चीक है, सच में, और अगर किसी मुसीबत में नहीं पड़े, तो श्याद मौका मिल जाए, पकड़ो, रास्ता चाहिए, सीनियर यर के पहले दिन यहां है, मिट टाउन हाई के सबसे फेमिस तुम्हारे लिए ये सब किया है, तुम्हें वक्त मिले तो इस पर एक बार नजर डाले है, हम अब सब कुछ जानते हैं, नावन को हमने छुट्टी पर बेज दिया, जानी, क्या कहा था, कोई परचाई नहीं, क्या तुम्हें सच में लगा था, कि मैं ऐसा होने दूगा, सि इसलिए कि तुम नहीं जानते असली ताकत तुम्हें क्या बना सकती है, मैं तुम्हें अपनी सारी ताकत छीन लेने दूगा यकीन मानो पीटर, लोगों की प्रॉब्लम्स को फिक्स करने का अंचाम, कभी कभी बहुत बुरा हो सकता है, अगर हमने तुम्हारी नहीं सुनी तो हम मारे जाएंगे, मतलब और कोई रास्ता ही नहीं है मुझे क्यों जरूत है, इल्जाम तो इस पर है, लेकिन आपने कहा ता कुछ साबित नहीं होगा, अचा क्यों ना मैं उनसे ये कह दू कि मैं आपसे कुछ कहना ही नहीं चाहता, क्योंकि कहने से मैं फस सकता हूँ, मैरा मतलब है, ऐसा कई मोवीज में होते हुए मैंने देख जो किसी बैचलर के फालतू कबाड को इस्तेमाल करने वाला है, मैरी एक बेटी है, जिसे मैं देखना चाहता हूँ, पर वो किसी को घर नहीं बेज़ेगा, जब तक उसका साइंस प्रजेट खत्प नहीं हो जाता, किसी पर परोसा नहीं, तुम्हारे साथ ये सब हुआ कैसे जहां मैं काम करता था, वहाँ जीवों से निकलने वाली उर्जा पर एक्सपेरिमेंट चल रहा था और मैं इलेक्ट्रिक इल्स के टब में कर गया मैं हूँ स्पाइडर का बेस्ट है, उस तक पहुंचना है तो लड़ो पहले फ्लेश थौंसन से, और अगर हमारी दोस्ती की कहानी पढ़नी है, तो खरी दिये मेरी नई बुक, फ्लेश पॉइंट, एक स्पाइडर, दो दिल, और करोडों के आद्भरी आदे, इस पर ओफर मैं समझ सकती हूँ, तुम बस सब कुछ ठीक करना चाहते थे, लेकिन अगली बार बस हमसे एक बार बात कर लेना, ठीक है, तो जब भी तुम्हें लगेगा ही, मैं कुछ ऐसा करने वाला हूँ जिससे, दुनिया तबाह हो सकती है, हम मदद करेंगे, आपस में बात करेंगे, जब आपस बहुत है, तुम ने बिलकुल सही किया, तुझ जो नॉमन ने कहा, मैंने तुम्हारा इस्तिमाल किया, नहीं, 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 तुम मेरी पाथ सुनो, तुम्हें एक तोफा मिला है, इस ताकत का तोफा, और हमेशा याद रखना, बड़ी ताकत के साथ, बड़ी स जम्मेदारी भी आती है, अगर वो हीरो है, तो अपना नकाब हटाए, और हमें अपनी असली पहचान बताए, ठीक है, ठीक है, तो जैसा मैं समझ रहा हूँ, वो यह कि यहाँ पे, रहने वाले बहुत से ऐसे लोग हैं, जो सुपर्यों में से हैं, और ये पिछले एक गंट इससे तुम्हें यही बता रहा है, तुम कहते थे जाबाज रखवाले बखवास ना, अबे जाड़ गई है, चलो डूपकी लगाए, जनाब, मेरी फैमिली गाएब हो गई थी, वो भी पांच साल के लिए, मुझे पता था तुम जरूर आओगे, मेरी गल्तियों के वजह से कईयों को बहुत दर्द पहुजा, मेरे अंकल बेन मारे गए थे, और गलती मेरी थे, जिस रात अंकल बेन की मौत होई, मैंने उसे ढून निकाला, जो मेरी नजरों में दोशी था, मैं उसकी मौत चाहता था, और मैं जो चाहता था, वो मझे मिला, पर उससे कुछ नहीं मेरी M.G. थी, मैं उसे नहीं बजा पाया, और उसके लिए मैं कभी खुद को माफ नहीं कर सकता, ये क्या हो रहा है, जो इना कोई तरीका तो होगा, क्या फिर से वो मंतर नहीं बढ़ सकते, इस बार मैं बीच में कुछ भी नहीं बोलूँगा, एप्रामिस, अगर सब भूल पकर? मैं हो